हेलो दोस्तों, मैप टेक्नोलॉजी में आपका सबका स्वागत है। हम जो है आज जो है REST और Web Socket के बीच में का जो भी डिफरेंस है इस चीज़ को समझते हैं। इस डिफरेंस को समझने के पहले पहले जानते हैं एक्चुअली REST और Web Socket होता क्या है। REST यानी REpresentational State Transfer और Web Socket ये एक प्रोटोकॉल होता है और ये दोनों REST और Web Socket ये जो है आर्किटेक्चर होता है, इंटरफेस के लिए एक्ट करता है, क्लाइंट और servers के बीच में डेटा सेंड करने के लिए, एक communication लिंक क्रिएट करने के लिए एज ए इंटरफेस एक्ट करता है। एक्चुअली हम इस दोनों चीज़ को REST और Web Socket को समझने के लिए मैं डिफरेंस का जो है प्रेफर करना चाहता हूँ। अगर अगर डिफरेंस अगर आपके सामने हो तो आप आसानी से समझ सकते हो एक्चुअली REST क्या होता है और Web Socket क्या होता है। अगर मैंने आपको अलग-अलग समझाने की कोशिश की तो है ना आप थोड़ा बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, जितना मतलब एब्जॉर्ब करना है नॉलेज उतना आप नहीं कर पाओगे। पहला, पहला पॉइंट REST में ये जो है स्टेटलेस होता है। स्टेटलेस का मतलब क्या है कि ये जो भी डेटा आप सर्च करते हो, रिक्वेस्ट जो भी आप क्लाइंट से लेके servers को जो भी रिक्वेस्ट देते हो, इस चीज़ को वो स्टोर नहीं करता। वो हर एक रिक्वेस्ट जो है इंडिपेंडेंट होती है। आपने रिक्वेस्ट कब सेंड की है, मतलब जो भी डिवाइस IoT से जो है कनेक्ट हुआ है उसका स्टेटस वगैरह स्टोर नहीं करता यहाँ पे। लेकिन Web Socket में क्या होता है, जो भी IoT का जो भी एप्लीकेशन है, Web Socket क्या करता है, हर चीज़ का डेटा स्टोर करता है। कौन सा डिवाइस कब कनेक्ट हुआ, कब डिसकनेक्ट हुआ, कितना communication हुआ, क्या ट्रांस-, डेटा ट्रांसफर हुआ है, हर चीज़ का जो है वो डेटा स्टोर करके रखता है। दूसरा, दूसरा जो पॉइंट है, REST में जो है communication model यूज़ होता है रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स मॉडल। अगर आपको ये रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स communication model नहीं मालूम है तो मैंने इसके ऊपर जो रिक्वेस्ट communication model पर एक पूरा वीडियो बनाया है, जिसके अंदर मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से जितने भी communication model है सारे communication model को समझाया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी जाइए, फिर वहाँ पे मैंने लिंक प्रोवाइड कर दी है, आप वहाँ से आसानी से देख सकते हैं। अगर बेसिकली अगर आपको एक छोटी मतलब थोड़ी थोड़ी इस समय अगर आपको समझाना चाहूँ रिक्वेस्ट और रिस्पांस मॉडल क्या होता है, एक क्लाइंट है और एक server है। क्लाइंट जो है रिक्वेस्ट करता है server को, लेकिन जो भी रिक्वेस्ट है वो हर रिक्वेस्ट जो मल्टीपल रिक्वेस्ट है ये इंडिपेंडेंट होती है। क्लाइंट server को रिक्वेस्ट करता है, फिर server अपने resources में चेक करता है अकॉर्डिंग टू दो क्लाइंट के रिक्वेस्ट पे, और वो जो server है क्लाइंट को जो है रिस्पॉन्स करता है। ये है, ये रहता है रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स मॉडल। लेकिन इसके अंदर सबसे बड़ा डीमेरिट ये है कि जो भी आप रिक्वेस्ट सेंड कर रहे हो उसके अंदर सारी डेटा होना चाहिए। आपको जो भी डेटा चाहिए उसको स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ परफेक्टली लिख के जो है server को जो है देना पड़ता है। लेकिन Web Socket में क्या होता है, ये फुल डुप्लेक्स होता है। यहाँ पे आप क्लाइंट से server को भी डेटा सेंड करते हो, server क्लाइंट को भी at a time data send कर सकते हो। रिक्वेस्ट REST में क्या होता है कि आप एट अ टाइम बस क्लाइंट या server को रिक्वेस्ट सेंड करता है या server क्लाइंट को सेंड कर सकता है, दोनों एट अ टाइम रिक्वेस्ट नहीं कर, सेंड कर सकते। ये सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट होता है Web Socket में, at a time multiple connection हो सकते हैं, at a time multiple data transfer हो सकता है, एट अ टाइम क्लाइंट और server दोनों एक दूसरे को डेटा सेंड भी कर सकते हैं, रिक्वेस्ट भी और रिस्पॉन्स अचीव कर सकते हैं। और जो तीसरा जो पॉइंट होता है REST में जो है हर बार रिक्वेस्ट सेंड करने के लिए कनेक्शन क्रिएट करना पड़ता है। क्लाइंट से सर्वर के लिए हर बार कनेक्शन क्रिएट करना पड़ता है, फिर उसके बाद जो है रिक्वेस्ट सेंड होगी, फिर उसके बाद सर्वर रिस्पॉन्स करेगा। फिर अगली अगर कोई रिक्वेस्ट सेंड करना है तो पहले आपको टीसीपी कनेक्शन क्रिएट करना पड़ेगा। लेकिन Web Socket में कहता है, कैसा होता है, एक बार अगर आपने कनेक्शन कर लिया, एक बार क्लाइंट और सर्वर के बीच में कनेक्शन क्रिएट हुआ तो आप मल्टीपल रिक्वेस्ट कर सकते हो और मल्टीपल रिस्पॉन्स ले सकते हो सर्वर से। ये जो है Web Socket का प्लस पॉइंट होता है। REST का जो भी अगला पॉइंट है, इसके अंदर अगर आपको मल्टी हर टाइम जो है नया क्रिएशन करना है, हर टाइम जो है कनेक्शन क्रिएट करना पड़ता है, तो ऑब्वियसली हेडर का जो है उसके अंदर कनेक्शन में टीसीपी कनेक्शन में हेडर जो है आ जाता है। इसलिए हमेशा जो है कनेक्शन क्रिएट करने की वजह से क्रिएट करने की वजह से हमेशा हर रिक्वेस्ट के साथ जो कनेक्शन क्रिएट करना पड़ता है उसकी वजह से जो है हेडर ओवरहेड हो जाता है, मल्टीपल हेडर जो है क्लाइंट से लेके सर्वर तक पहुंच जाते हैं। लेकिन Web Socket में क्या होता है, एक ही बार जो है कनेक्शन क्रिएट होता है, एक ही बार कनेक्शन क्रिएट होने की वजह से बस पहली बार ही हेडर जो है जाता है किधर, क्लाइंट से सर्वर को। अगर एक बार कनेक्शन हो गया तो फिर ऑब्वियसली दोनों के बीच में डेटा ट्रांसफर आसानी से हो जाता है। लास्ट पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो REST है ये रियल टाइम एप्लीकेशन पर एप्लीकेबल नहीं होता, क्योंकि जो है मल्टी हर न्यू कनेक्शन के लिए जो भी हर न्यू रिस्पांस के लिए हर न्यू रिक्वेस्ट के लिए जो कनेक्शन क्रिएट करना पड़ता है, और जो है ये स्टेटलेस है, जो भी डेटा जो है प्रीवियस डेटा ये स्टोर नहीं करता, इसलिए जो है ये रियल टाइम एप्लीकेशन पर बिल्कुल भी एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन Web Socket जो है ये रियल टाइम एप्लीकेशन पर एप्लीकेबल है, और जो है इसमें एक ही बार अगर कनेक्शन क्रिएट कर, क्रिएट किया जाए तो आप आसानी से जो है फुल डुप्लेक्स के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं। ये सबसे बड़ा जो इसमें पॉइंट है वो फुल डुप्लेक्स का है। आप आसानी से जो है क्लाइंट और सर्वर के बीच में एट अ टाइम कम्युनिकेशन कर सकते हैं। क्लाइंट सर्वर को और सर्वर क्लाइंट को एक साथ जो है डेटा या रिस्पॉन्स सेंड कर सकता है। तो फिर ये थे डिफरेंस बिटवीन REST और Web Socket. I hope कि आप इस सारी चीज़ों को समझ चुके होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें।